पीली भीत में महिला की लाइप पिटाई का वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वहीं मार पीत में घायल पिडिता ने आरोपी दबंग प्रधान की सिकायत पुलिस से कर नयाय की गुहार लगाई है ठाना पूरन पुरनिवासी भगवान पूर मंजू की सिकायत पर पुलिस ने या फाई आर दर्ज कर आरोपी की तलास सुरू कर दिया है पिडिता मंजू देवी का आरोप है कि उसके घर के पास में ही आरोपी दबंग प्रधान का धान का सोलर होगा चक्की है जिसके चलने से उसका कच्चा पुराना मकान हिलता है जो गिरता हूँ हालत में है जब पिरिता ने दबंग प्रधान से मामले में सोलर मसीन को अपने मकान से थोड़ा हटाने को कहा तो आरोपी ने उसे मार पीट की दमकी देते हुए बात को टाल दिया यही नहीं महिला ने मामले की सिकायत कई बार पुलिस से भी की लेकिन आरोपी पर पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की और आज पिरिता ने जब फिर दबंग प्रधान से मकान से सोलर हटाने की बात कही तो उसे पूरी तरह सरेयाम जम कर पीट दिया जिसका वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वहीं पुलिस सदिछट अविसेग दिछित ने बताया कि महिला से मारपीट के मामले में समुची धाराओं में एफायार दर्जकर्ज जल्दार रोपी को गिरपतार कर कारवाई की जा रही है आईए देखता है इंडिया पॉर्ड न्यूज की एक रिपोर्ट कौन मारपीट करता है आपके सब कर देखता है आपको को अमारे प्रोज में ना उनके सेलर चलते हैं पुड़ा मगान अमारा हाल रास अतराजे खुल गए उसे के लिए कह रहे हैं तहीं मार रहे हैं हमारी जगह का जमा रखे हैं इस समध में आपने कोई शेकाइट प्राधना पथ भाने पर दिया हमने पहुत बार दिये थाने जी लड़ाई होंचे तीन दिन पहले भी तीये और उस दिन भी तीये लेकिन आमारा को इस नुबाइन है थाने सर्भागा दिया जाए किस जगह का परदान है वो भगवनतापुर के हैं उसकी पत्निये लेस करवा माजुजा परदान है आज ठानापुरन पुर छेटर के घ्राम भगवनतापुर का इस मामला पुलेसर संग्यान में आया जिसमें एक महिला ने शिकायत करी कि कुछ लोगों इसके साथ मारबीट करी महिला की शिकायत की आधार पर उचित धावाओं में मुकदमा दर्श कर लिया गया है आगे विवेशना की आधार पर उचित वैधानिक वैधानिक नावरेटी गया है